epfo के बारे में आज के इस video में हम बात करने वाले हैं। epfo kya hai? अभी आपने देखा होगा कुछ एक दो दिन पहले ही मैंने notification भी, जो video है वो भी अपलोड किया था। epfo की तरफ से notification रिलीज़ हुआ है स्टेनोग्राफर एंड एसएसए पोस्ट के लिए। अगर आपने विजिट नहीं किया है, लिंक आई बटन पर दे दूंगी, विजिट कर लीजिएगा। काफ़ी अच्छी पोस्ट है, ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएट कैंडिडेट के लिए वैकेंसी है, बहुत ही अच्छी वैकेंसीज हैं। सो, उसी video पर मुझे कमेंट किया गया था कि epfo kya hai मैम, इसके बारे में आप हमें बता दीजिए। तो आज के इस video में मैं आपको epfo के बारे में बताऊंगी, कौन सी पोस्ट पर वैकेंसीज आती है। बेसिकली हम सिर्फ यही डिस्कस करेंगे, जानेंगे कि epfo kya hai. ओके, सो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो video को एंड तक देखिएगा। सो Friends, मैं हूं आस्था एंड वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं epfo kya hai. epfo, सबसे पहले हम इसका full form देखेंगे। epfo का full form क्या होता है? तो इसका full form होता है एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन। और अगर हम Hindi में देखें तो कर्मचारी भविष्य निधि संगठन इसको कहते हैं। epfo विश्व में सबसे बड़ा सामाजिक सुरक्षा संगठन है, वर्ल्ड में सबसे बड़ा सामाजिक सुरक्षा संगठन है। और वर्तमान में अपने सदस्यों से संबंधित अगर देखें तो 24.77 करोड़ खाते का रखरखाव अभी ये कर रहा है वर्तमान में। कर्मचारी भविष्य निधि की स्थापना 15 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन, 1951 को कर्मचारी भविष्य निधि अध्यादेश के जारी होने के साथ इसकी स्थापना हुई थी 1951 में। इस अध्यादेश को कर्मचारी भविष्य निधि अधिनियम द्वारा यानी 1952 के द्वारा इसको बदला गया एंड कर्मचारी भविष्य निधि बिल को संसद में 1952 के बिल संख्या 15 के रूप में लाया गया ताकि कारखाना और अन्य संस्थाओं में कार्यरत कर्मचारियों के भविष्य निधि की स्थापना के प्रावधान हो सकें। अब इसे कर्मचारी भविष्य निधि एवं प्रकीर्ण उपबंध अधिनियम 1952 के रूप में जाना जाता है। ये जो अधिनियम है पूरे भारत में लागू है। इस अधिनियम तथा इसके अंतर्गत बनी जो योजनाएं हैं, जो स्कीम्स हैं, इनका प्रशासन एक त्रिपक्षीय बोर्ड, केंद्रीय न्यासी बोर्ड, जिसमें सरकार, नियोक्ता और कर्मचारी के प्रतिनिधि शामिल हैं, इसके द्वारा किया जाता है। केंद्रीय न्यासी बोर्ड संगठित क्षेत्र के कर्मचारियों के लिए अंशदायी भविष्य निधि योजना, पेंशन योजना, बीमा योजना का प्रशासन करता है। ग्राहकों की संख्या या वित्तीय लेन देन के आधार पर संसार की सबसे बड़ी ये संस्था है। अगर हम इसके कार्यालय की बात करें तो देश भर में ग्राहकों की संख्या और बोर्ड की सहायता से epfo जो है वो देश भर में 138 विभिन्न स्थानों पर अलग-अलग जगहों पर इसके कार्यालय हैं।
और ये जो संगठन है epfo, ये भारत सरकार के श्रम एवं नियोजन मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और अगर हम बात करें कि केंद्रीय न्यासी बोर्ड कितनी योजनाएं चला रहा है, तो ईपीएफ योजना 1952, पेंशन योजना 1995 एंड इंश्योरेंस योजना 1976। और क्या आप जानते हैं कि ईपीएफ के लिए सभी कर्मचारी जो भी भारत में सैलरी ले रहे हैं, वेतन पा रहे हैं, वो सभी भविष्य निधि कर्मचारियों को आर्थिक सुरक्षा प्रदान करता है। भविष्य निधि कर्मचारियों को आर्थिक सुरक्षा प्रदान करता है। कर्मचारी के भविष्य निधि खाते में अंशदान को उस कर्मचारी के संस्था में शामिल होने के बाद से प्रारंभ किया जाता है और ये जो कंट्रीब्यूशन है ये रेगुलर रहता है, नियमित रूप से दिया जाता है। अब वेतन जो आपको सैलरी मिलती है, जो भी वेतन पा रहे हैं, उनका एक अंश जो रहता है वो भविष्य निधि के रूप में जमा किया जाता है। और आपकी सेविंग से या अर्निंग से जो ये पैसा जमा किया जाता है, ये जो भी एम्प्लॉयज़ हैं, कर्मचारी हैं, उनके रिटायर्ड होने पर या किसी विशेष परिस्थिति में जब उनको अर्जेंट रहता है, रिक्वायर्ड रहती है, तब वो जो कंपनी के नियोक्ता और कर्मचारी दोनों के द्वारा वेतन का 12% हिस्सा भविष्य निधि में जमा किया जाता है और ज़रूरत पड़ने पर ये आपको बाद में दे दिया जाता है। अब अगर हम बात करें इसमें पोस्ट वैकेंसीज भी रिलीज़ होती हैं, तो यस, epfo में वैकेंसीज नोटिफिकेशंस रिलीज़ होते हैं, अलग-अलग पोस्ट के लिए भर्ती की जाती है। अभी हाल ही में स्टेनोग्राफर एंड एसएसए पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है, जो कि ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन लेवल का है। इसके अलावा यूपीएससी, epfo, यूपीएससी ने assistant provident fund commissioner, enforcement officer, account officer के पदों पर भी भर्ती की जाती है। सो ये इसमें भी जैसे कि अदर डिपार्टमेंट्स हैं, अदर ऑफिसेज होते हैं, वहाँ पर वैकेंसीज रिलीज़ होती है, उसी तरह से यहाँ पर भी अलग-अलग पोस्ट पर भर्ती की जाती है। सो ये थी इंफॉर्मेशन epfo kya hai, इसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी। आपको जो भी कैंडिडेट को इन्फॉर्मेशन नहीं थी उनको बता दी। और हाँ, इन फ्यूचर अगर epfo से कोई भी वैकेंसीज नोटिफिकेशन रिलीज़ होता है, मैं वीडियो अपलोड करती हूँ। सो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और अदर किसी डिपार्टमेंट या ऑर्गेनाइजेशन या जॉब प्रोफाइल से रिलेटेड कोई भी टॉपिक से रिलेटेड अगर आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.